नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। वेस्टइंडीज के खिलाफ राजकोट में टीम इंडिया भले ही ऐतिहासिक टेस्ट मैच जीत गई हो, पारी और 272 रनों से टेस्ट इतिहास की अपनी सबसे बड़ी जीत दर्ज कर ली हो, लेकिन टीम में अनबन और दरार की खबरें साफ तौर पर सामने आ रही हैं। पहले rohit sharma, फिर shikhar dhawan, इन दोनों खिलाड़ियों को टेस्ट टीम से बाहर करने के बाद बवाल मचा है और भारत के कई दिग्गज खिलाड़ियों ने कहा है कि रोहित और शिखर को बाहर करना शायद चयनकर्ताओं की, बीसीसीआई की और कहीं ना कहीं कप्तान की सबसे बड़ी गलती थी। इस खास प्रोग्राम में हम जानेंगे लोगों की राय, क्योंकि आपको बता दें कि एक मुद्दा और उठा है। भारतीय टीम, ये हम इंग्लैंड दौरे से देख रहे हैं, यानी कि जब से क-, कप्तान virat kohli ने कप्तानी को टेक ओवर किया है इंडियन क्रिकेट की, उसके बाद से टीम इंडिया टीम बस में एक साथ ट्रेवल करती हुई दिखाई ही नहीं दे रही है, और अगर दिखती है तो सिर्फ तब जब होटल से आप मैच खेलने जा रहे हो तभी। तो यहाँ पर काफ़ी ये बड़ा मसला है। हाल ही में virat kohli और उपकप्तान अजिंक्य रहाणे एयरपोर्ट पर अलग-अलग स्पॉट किए गए, तो क्या ये खराब संदेश जाता है या ये फिर टीम का जो एक एकजुट है, जो टीम है, यूनिटी को बिगाड़ता है? इस बारे में हम लोगों से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमारी नेक्स्ट नाइन वर्ल्ड न्यूज़ के हेड, अ, अजय से कि क्या भारत की जो एकजुटता है, जो टीम, अ, स्पिरिट है, कहीं ना कहीं यूनिटी खराब हो रही है अलग-अलग घूमने से?
देखिए, ये अभी की बात नहीं है कि अभी दोनों एयरपोर्ट पर अलग-अलग दिखाई दिए। काफ़ी पुराना मुद्दा है कि किस तरीके से बीसीसीआई के दो वीक वाले रूल ने काफ़ी बवाल मचाया हुआ है। जैसे खिलाड़ी जो हैं अकेले ही ट्रैवल करना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं या फिर अपनी वाइफ्स के साथ ट्रैवल करना पसंद कर रहे हैं। टीम में मतलब एक साथ कोई ना ही ग्राउंड जा रहा है ना ही कहीं और।
तो अजय, सबसे बड़ी बात कि परिवार के साथ ही काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं। अगर आप, आप हमने देखा कि जब अनुष्का शर्मा रहती हैं तो विराट टीम के साथ भी ट्रैवल करते हैं, लेकिन जब अनुष्का नहीं रहती हैं तो विराट खुद जो कप्तान हैं वो अलग ट्रैवल करते हैं, टीम से अलग। तो आप यहाँ पर टीम को एक साथ जोड़ के कैसे रख पाएंगे? आप खुद हाल ही में स्पॉट किए गए हैं।
जी बिल्कुल हो सकता है, कहा भी जा सकता है कि अलग-अलग क्यों ट्रैवल कर रहे हैं, इस बात पे काफ़ी मुद्दे भी उठ रहे हैं। अगर टीम का कप्तान ही ऐसा कर रहा है तो टीम से ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगाई जा सकती। टीम का कप्तान ही है जो पूरी टीम को बांध कर रखता है, और अगर टीम का कप्तान ही ऐसे कर रहा है तो कहीं ना कहीं अगर टीम के कप्तान से लोग काफ़ी चीज़ें सीखते हैं, अगर वो ही अकेले ट्रैवल करेंगे, कहीं ना कहीं जाएंगे, एक जो केमिस्ट्री इन लोगों की फील्ड पे होती है, जो फील्ड पे ये लोग एक साथ रहते हैं, वो अगर फील्ड के बाहर भी रहें तो शायद इनको फील्ड पे और ज़्यादा अच्छा मिले।
बिल्कुल, जिस एनर्जी की बात कर रहे थे अजय, उन्होंने कहा कि आपको फील्ड पे भी वही एनर्जी मिलेगी अगर आप टीम के साथ ट्रेवल करेंगे और टीम के साथ रहेंगे तो शायद टीम आपसे बेहतर बात कर पाएगी। जब तक आप खिलाड़ियों से बात नहीं करेंगे, मानसिक रूप से उन्हें मजबूत नहीं करेंगे, तो कहीं ना कहीं भारतीय टीम को भी इस बात का नुकसान उठाना पड़ सकता है। अब हम बात करते हैं मेरी सहयोगी, अ, श्रुति से, जो मेरे साथ कई स्पोर्ट्स के प्रोग्राम्स भी करती हैं। अ, श्रुति जी, हमें बताएं कि भारतीय टीम को आपने देखा है करीब से, virat kohli और shikhar dhawan का मसला भी आपने देखा, यहाँ पर टीम इंडिया के कप्तान फिर स्पॉट किए गए हैं टीम से अलग, तो क्या कारण हो सकता
अभिलाष, एक बार फिर से वही बात सामने आ गई है कि virat kohli अलग जा रहे हैं, टीम इंडिया अलग अलग ट्रैवल कर रही है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि जब हम टीम बस पे रहते हैं या एक साथ ट्रैवल करते रहते हैं तो हमें अपने मैचेस को एनालिसिस करने का मौका मिलता है, पर अगर हम टीम अलग अलग जाएगी तो हम कब मैच का एनालिसिस करेंगे? क्या जस्ट मैच से पहले एनालिसिस करके हम टीम उतरेंगे, हम एज अ टीम उतरेंगे और हम मैच जीत जाएंगे? ऐसा तो होता नहीं है कहीं पे, क्योंकि पहले से एनालिसिस करना चाहिए। और कभी-कभी कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जो अचानक से क्लिक करते हैं। अगर टीम सब लोग साथ हैं तो हम कभी कहीं ना कहीं उस उन चीज़ों को भी बयां कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अजिंक्य रहाणे, virat kohli का अलग-अलग स्पॉट होना ज़रूर कुछ तो गड़बड़ है टीम इंडिया में अभी चल रही है।
है? बिल्कुल, श्रुति ने बहुत सही कहा कि आप जब जीतते हैं या हारते हैं तो आपको कहीं ना कहीं एनालाइज करने की ज़रूरत होती है कि हमसे क्या त्रुटियां हुई हैं, क्या गलतियां हुई हैं और हम उन गलतियों को सुधार कैसे सकते हैं। ये बात हमने इंग्लैंड में भी देखी है, क्योंकि जब इंग्लैंड में भारत गई थी, चार एक से भारतीय टीम ने सीरीज़ गंवाई थी और उसके बाद पूरी की पूरी टीम अलग अलग ट्रेवल कर रही थी। विराट कोहली मेट्रो से ट्रेवल कर रहे थे, वहीं के एल राहुल कहीं और थे, दिनेश कार्तिक छुट्टियां मनाने गए थे। तो अगर आपको अपने परिवार के साथ ही रहना है, परिवार के साथ ही ट्रेवल करना है, तो कहीं ना कहीं आपको फिर टीम छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि इसका साफ तौर पर बुरा असर पूरी की पूरी टीम पर पड़ रहा है। हाल ही में आपको बता दें कि ठीक है, भारतीय टीम ने जीत जरूर दर्ज की है, लेकिन अपनी धरती पर जीत दर्ज की है और शायद अपने घर के शेर हैं भारतीय खिलाड़ी। लेकिन यहां पर सवाल ये उठता है कि क्या आपकी ये टीम उस तरह से तैयार है कि ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में धूल चटा सके? क्या भारतीय स्पिनर्स उस तरह के स्पिनर्स हैं जो भारतीय टीम को आगे ले जाकर मैच जिता सके? यहां पर बेहद शानदार तरीके से मैच जरूर जीता भारतीय टीम ने, लेकिन यहां पर उतना ही ज्यादा फैंस का जो है दिल तोड़ रहे हैं विराट कोहली। हम जानते हैं अपनी आ, हमारी एंटरटेनमेंट डेस्क की हेड तृप्ति जी से आ, उनकी क्या राय है इस मामले में। तृप्ति जी, आ, विराट कोहली को आप काफ़ी देखती भी हैं, फॉलो भी करती हैं। विराट कोहली एक बार फिर स्पॉट किए गए हैं टीम से अलग, क्या लगता है कि टीम की यूनिटी टूट रही है?
देखिए, बिल्कुल भी बिल्कुल सही लगा आपने कहा कि विराट कोहली को हमेशा मैं नोटिस करती हूँ और हर कोई नोटिस करता है, इंडिया के कप्तान है वो, और जिस तरह के मुद्दे सामने आ रहे हैं, rohit sharma का और बाहर निकाल देना और फिर अनुष्का शर्मा जो उनकी वाइफ है उन्हें लेकर जो तमाम खबरें आ रही हैं कि अनुष्का शर्मा को वो बार-बार अपने साथ ले जाते रहे और बीसीसीआई का रूल आया कि दो महीने तक ही, दो वीक तक ही रख सकते हैं और दो वीक से ज़्यादा टीम के साथ टीम के फैमिली मेम्बर्स नहीं रह सकते हैं। और विराट कोहली का सामने आना सच में बहुत ज़्यादा शॉकिंग है कि अब तक इतने कप्तान आए हैं और इतने कप्तान की फैमिली रही है और कभी भी इस तरह के मुद्दे पर्सनल चीज़ों को लेकर बीसीसीआई इस तरह के एक्शन उठाए, बहुत कम इस, इस तरह की चीज़ें आई है जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर बातें होती रहती है। लेकिन अगर विराट कोहली को जैसे हाल ही में स्पॉट किया गया था, उन्हें मैंने देखा कि एयरपोर्ट पर वो अकेले स्पॉट किए गए। मैक्सिमम टाइम ऐसा हुआ है कि विराट कोहली जब स्पॉट किए जाते हैं तो अगर वो टूर के लिए निकले, किसी टीम क्रिकेट के लिए निकले हैं, तो वो या तो अपनी वाइफ के साथ निकलते हैं या तो अब, अब तो अकेले ही निकल रहे हैं। लेकिन ये बहुत शॉकिंग है और सोचने वाली बात है कि वो टीम के कैप्टन है, की बात हो रही है।
यानी कि मतलब ये, ये मतलब यही निकलता है कि अनुष्का को भी आप टीम इंडिया में शामिल कर लीजिए।
बिल्कुल, ऐसा लगने लगा है कि अनुष्का शर्मा जैसे पर्सनल है उनके, लेकिन प्रोफेशनल लाइफ में वो बार बार उन्हें इंक्लूड करना चाहते हैं। प्रोफेशनल जगह, प्रोफेशनल इवेंट में भी शामिल हो रहे हैं तो हर जगह उन्हें इंक्लूड करने की कोशिश करते हैं। अब वो उनके साथ नहीं है तो उन्हें टीम के साथ रहना चाहिए। ऐसे मौके पर अगर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं तो उन्हें और भी ज़्यादा खुद को आगे ले जाकर टीम के साथ रहना, जब इस तरह की बातें हो रही कि rohit sharma को उन्होंने निकाल दिया, अजिंक्य रहाणे जो स्पॉट किए गए वो अलग ही स्पॉट किए गए, ऐसे में और भी ज़्यादा सवाल तो उठेंगे कि वो अलग क्यों नज़र आ रहे हैं। हमेशा देखा गया है कि टीम और कप्तान सब साथ में नजर आए, फिर वो बस में ट्रैवल करें, एयरपोर्ट पर साथ ट्रैवल करें, ट्रेन पे हो, कहीं भी, लेकिन वो टूर के टाइम पे पूरी यूनिटी के साथ हर जगह नजर आती है, क्योंकि यूनिटी का खेल है ये, यूनिटी नहीं मतलब खेल नहीं है। ऐसे में हर जगह यूनिटी दिखना चाहिए। और विराट कोहली एक कैप्टन होने के नाते अगर वो अपनी टीम के साथ नहीं नजर आने हैं तो वो सच में सोचने वाली बात है, आखिर क्यों? और इतने सारे सवाल उठ रहे हैं, इसके बाद भी उनमें कोई चेंजेस नजर नहीं आ रहा है।
बिल्कुल, तो देखा आपने, काफ़ी दुखी नज़र आई, काफ़ी परेशान नज़र आई तृप्ति जी जब virat kohli को एक बार फिर अलग स्पॉट किया गया। जानते हैं और लोगों की राय क्या है इस मामले में, क्योंकि virat kohli कहीं ना कहीं टीम को बर्बाद कर रहे हैं, ये बात दिख रही है अब, क्योंकि आप हम टीम स्पिरिट की बात करते हैं और जब क्रिकेट जैसे खेल में ये टीम स्पिरिट नहीं दिखेगी, आप हारते हैं तो भी आप बाहर घूमते हैं, आप जीतते हैं तो भी आप बाहर घूमते हैं, तो हार और जीत के बारे में बात करने का आपके पास समय नहीं है। जानते हैं और लोगों की राय। मेघा जी हमें बताइए, virat kohli एक बार फिर अकेले जो है स्पॉट हुए हैं, तो टीम से तो अलग चल ही रहे हैं, तो या तो टीम छोड़ दें या फिर अनुष्का को टीम में शामिल कर लिया जाए।
अभिलाष जी देखिए, एक होता है कि टीम में आपसी पर्सनल कुछ मैटर्स हैं, कुछ खिलाड़ियों के बीच अनबन हुई है, इसलिए ज़्यादा डिफरेंसेस आ जाना, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल ही अलग है। यहाँ पर आपके प्रोफेशनल डिफरेंसेस आए हैं क्योंकि आपकी पर्सनल लाइफ की वजह से आप अपने उन लोगों के साथ डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं जिनके साथ आपको खेलना है, जिनके साथ सूझबूझ से आपको खेलना है और लाइफ में आगे बढ़ना है प्रोफेशनल लेवल पर, और आप उन्हीं लोगों से डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। और एज अ कैप्टन, आप कैप्टन हैं, आप बल्कि आपका काम है सबके साथ बॉन्डिंग अच्छी रखना और जिनमें बॉन्डिंग अच्छी नहीं है उनको अच्छी करवाना, लेकिन ऑन the other hand आप जो कर रहे हैं वो बिल्कुल अपोजिट है। आपको टीम के साथ चलना चाहिए, टीम के साथ रहना चाहिए, टीम के साथ बातचीत करनी चाहिए, लेकिन आप, आप क्या कर रहे हैं? आप अभी फिलहाल ये प्लानिंग प्लॉटिंग में करने में लगे हुए हैं कि वाइफ को अपने साथ टूर पे कैसे लेकर जाया जाए, कैसे बीसीसीआई को मनाया जाए। तो आप प्लीज़ virat kohli को मेरा ये पर्सनल आप कह सकते हैं एक सजेशन है कि सर आप प्लीज़ इन सब चीज़ों से बाहर निकलिए, अपनी टीम को संभालिए, क्योंकि फिलहाल आप कैप्टन हैं, आप लीडर हैं, आप पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उन्हें निभाइए। अगर टीम में, क्योंकि अंदर की बात कोई नहीं जानता, अगर वाकई ऐसी अगर ना हो ऊंच नीच तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर वाकई इतने ज़्यादा डिफरेंसेस हैं, दिलों में इतनी दूरियां आ चुकी हैं बाकी प्लेयर्स के, तो एज अ कैप्टन विराट का फ़र्ज़ बनता है कि आप उन सब डिफरेंसेस को दूर करें। अगर आपके साथ भी किसी की रंजिश है तो उन्हें दूर किया जाए ताकि आपका, आपके बीच की बॉन्डिंग अच्छी हो और अच्छी बॉन्डिंग का एक अच्छा रिजल्ट निकल कर सामने आए। आगे ना जाने कितनी ही जीत टीम इंडिया अपने नाम करे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप पहले आपसी तालमेल बैठाएं।
बिल्कुल, virat kohli को सजेशन मिल गया, बड़े खूंखार अंदाज में नजर आई मेघा जी, और लोगों की राय भी यही है। आपको बता दें कि फैंस भी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ दिखाई दे रहे हैं। अब आपको लिए चलते हैं हमारे सहयोगी के पास। जी हाँ, काशिफ जी, जो बहुत हमारे साथ कवर भी करते हैं स्पोर्ट्स के कई स्टोरीज। भाईजान, अनुष्का शर्मा को या तो virat kohli लाना चाहते हैं भारतीय टीम में, जो पंद्रह की जो टीम है उसमें एक अनुष्का शर्मा को भी या तो जोड़ लिया जाए, क्योंकि टीम के साथ तो आप रहेंगे नहीं और हार जीत का फैसला हो नहीं पाएगा या उसे आप एनालाइज नहीं कर पाएंगे। तो क्या लगता है, एक बार फिर स्पॉट हुए अलग?
बिल्कुल, देखिए अगर मैं आपको वेस्ट इंडीज़ और इंडिया के मैच के मैदान के दौरान देखें तो आपने देखा होगा कि virat kohli ने अपनी टी शर्ट उठाकर अपने ऐप्स देख रहे थे, ठीक है।
जी।
उसके बाद बीसीसीआई के Twitter पेज पर वहाँ पर ट्वीट किया जाता है राइज एंड शाइन करके। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि virat kohli करना क्या चाह रहे हैं। वो इस वक्त उन पर मैंने ये बात लगातार बोल रहा हूँ कि उन पर बॉलीवुड का खुमार चढ़ चुका है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप को दिखाने की, और मुझे लगता है कि इसमें मैं थोड़ा सा पर्सनल हो जाना चाहूँगा कि मुझे लगता है कि वो इस वक्त एहसास कमतरी के शिकार हैं। ये एक लफ्ज़ उर्दू में आता है, एहसास कमतरी। वो अनुष्का शर्मा से अपने आप को कम आंक रहे हैं, तो इस वजह से जो है वो लगातार अपने आप को कभी अलग रखना चाह रहे हैं, कभी वो इंस्टाग्राम पे इस तरीके के पोस्ट डाल देते हैं। तो इससे मुझे लगता है कि क्रिकेट को नुकसान हो रहा है और virat kohli कहीं ना कहीं भारतीय क्रिकेट टीम को इस चीज़ से नुकसान पहुंचा रहे हैं।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं काशिफ भाई का भी कहना सही है कि अनुष्का शर्मा की थोड़ी ठीक है पत्नी है आपकी, लेकिन इतना ज़्यादा भी जो है ठीक नहीं है। अब आपको हम थोड़ी देर में ले चलेंगे हमारे एडिटोरियल हेड के पास, उनसे जानेंगे राय। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि भारतीय टीम जो है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ टेस्ट मैच ज़रूर जीती है, लेकिन यहाँ पर एक बार फिर virat kohli जो है काफ़ी अलग स्पॉट किए गए हैं। ये बात हमने इंग्लैंड में भी देखी थी, इंग्लैंड में भी सभी खिलाड़ी अलग ट्रेवल कर रहे थे, जिसका खामियाजा team india को भुगतना पड़ा था। तो अब एक बार फिर virat kohli और अजिंक्य रहाणे, कप्तान और उपकप्तान, दोनों टीम से अलग जो है स्पॉट किए गए हैं, क्योंकि ये कभी ऐसा हुआ नहीं है। चाहे sourav ganguly की कप्तानी हमने देखी, महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी देखी, sachin tendulkar की कप्तानी देखी, हर जगह टीम ने एक साथ ट्रेवल किया है। सर, अ, सबसे पहले हमें बताएं कि virat kohli का एक बार फिर जो है स्पॉट हुए हैं, तो क्या टीम के परफॉर्मेंस पर इसका असर पड़ेगा, क्योंकि आप टीम के साथ बात ही नहीं कर रहे हैं, टीम के साथ जुड़ ही नहीं रहे?
देखिए, बिल्कुल एक कप्तान का साथ में होना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि प्लेयर्स कोई भी प्लान करते हैं तो कप्तान के साथ ही मिलकर करते हैं। देखिए, टीम पर अगर आप कप्तान हैं, मैदान पर आप कप्तान ही कर रहे हैं, लड़कों को साथ लेकर जा रहे हैं, जो प्लेयर्स आपके साथ उनको साथ लेकर जा रहे हैं, तो ये ज़रूरी होता है कि एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो। कई बार हम लोग बात करते हैं कि ड्रेसिंग रूम का माहौल। देखिए, माहौल होता क्या है? माहौल वही होता है कि आपसे अंडरस्टैंडिंग आप जितनी बेहतर करेंगे वो मैदान पर भी नजर आएगी। लेकिन जब आप, आप टाइम ही नहीं देंगे प्लेयर्स के साथ में एक दूसरे को, तो मेरे ख्याल में ये आ, मैदान पर भी नज़र आएगा। कई बार हम रनआउट देखते हैं तो रन आउट यही होता है कि आपसे अंडरस्टैंडिंग अगर हमारा तालमेल बेहतर है तो वो रनिंग बहुत बेहतर होगी, लेकिन अगर तालमेल बेहतर नहीं है तो वो साफ नज़र आ जाएगा कि दोनों प्लेयर्स कुछ और सोचते हैं, उनका दिमाग अलग अलग लेवल पर काम कर रहा है और इसीलिए एक, एक उसमें रनआउट हो जाता है। तो ये चीज़ ज़रूरी है कि हम तालमेल बैठाएं टीम के साथ में।
आ, सर एक आखिरी सवाल कि क्योंकि हमने इंग्लैंड सीरीज़ में भी इस बारे में बात की थी और हाल ही में एशिया कप के बाद रोहित शिखर और विराट के बीच की जो अनबन की खबरें थी, क्या आपको लगता है कि विराट की कप्तानी में टीम इंडिया बिखर रही है?
हाँ, देखिए बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं बिल्कुल। हालांकि टीम अच्छी, देखिए जब जीत होती है अभिलाष जी तब सारी बातें दब जाती हैं, क्योंकि अभी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ आपने एक इनिंग और अच्छे खासे रनों से जीत दर्ज की, ऐतिहासिक जीत है, तो बहुत सारी बातें दब गई। लेकिन यहीं पे अगर आप हार जाते या मैच ड्रॉ हो जाता तब सवाल खड़े होते, क्योंकि अभी सवाल उतने खड़े नहीं हो रहे कि आप जीत कर आ रहे हैं। देखिए जब तक चीज़ें बिखरे ना तब तक आ, होता यही है कि हम जब बिखराव एक अंतिम लेवल पर पहुंच जाता तब उसको देखते हैं। मेरे ख्याल में virat kohli कप्तान है, उनको अभी से संभलना चाहिए, क्योंकि देखिए इसके बाद तीन चार टूर बहुत बड़े बड़े टूर हैं। आप ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, वहाँ पर आप क्या टीम को बांध कर लेकर चल पाएंगे? ठीक है, इंडियन बैटिंग है, आप यहाँ पर आसानी से रन कर रहे हैं, लेकिन क्या ये वो टीम है जो ऑस्ट्रेलिया जाकर परफॉर्म कर पाएगी? आप अलग जा रहे हो, टीम अलग जा रही है, इसका मतलब क्या निकालें? क्योंकि अभी तक तो हमने शायद ऐसा देखा भी नहीं होगा कि कप्तान अलग टीम से जा रहे हैं और टीम अपने अलग जा रही है। तो ये जो जो चीज़ें नज़र आ रही हैं ये कहीं ना कहीं आपस में ज़रूर एक जो दूरी है पैदा करेंगे। और मेरे ख्याल में दूरी को जितना घटाया जाए उतना ज़रूरी है, क्योंकि ड्रेसिंग रूम में जितना आप रहेंगे साथ में, ट्रैवलिंग में आप प्लेयर के साथ में रहेंगे तो हंसी मजाक होगी, कुछ बातचीत निकलेगी। देखिए यही एक माहौल होता है। कई बार हम देखते हैं कि एक आ, आ, कोई मैच के पहले एक गेट टुगेदर किया जाता है कि आपसे अंडरस्टैंडिंग उस तरह की बढ़ाई जाए, क्योंकि मैदान पर वो उस चीज़ नज़र आना बेहद ज़रूरी है। अगर हम अलग रोहित दिखाई देंगे, अलग shikhar dhawan दिखाई देंगे, अलग virat kohli दिखाई देंगे तो ये टीम नहीं है, क्योंकि टीम कोई एक नाम से नहीं बन रही। यहाँ पर पूरी की पूरी जो ग्यारह सदस्य हैं उनको मिलकर बन रही है। तो ग्यारह सदस्यों को लेकर चलने की काबिलियत क्या हमारे अंदर है? ऐसा तो नहीं कि हमारा नाम कहीं हावी हो रहा है दूसरे प्लेयर्स पे, क्योंकि लगातार हम शिखर रोहित की बात कर रहे हैं कि भाई उनको लिया जाना चाहिए था। तमाम बड़े क्रिकेटर, तमाम बड़े नाम कह रहे हैं कि virat kohli का शायद ये फैसला, हालांकि वो खुद मना कर रहे हैं कि मेरे हाथ में नहीं है, लेकिन जैसा कि आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ बिना कप्तान की अनुमति के या बिना कप्तान से पूछे कोई टीम डिसाइड नहीं होती। तो ऐसे में उनका ये कह देना कि मुझे नहीं पता, तो ये और सवाल खड़े करता है, क्योंकि देखिए टीम आपकी आप बना रहे हो, कल के इतिहास में आपका नाम दर्ज होगा तो यही कहा जाएगा कि कोहली कप्तान थे उस समय टीम ने ऐसा किया। तो ये ज़रूरी है कि आप ऐसा इतिहास लिखिए ताकि जब कल आप उसे पढ़ें तो उसमें बेहतर चीज़ें निकल कर सामने आए, बनिस्बत इसके कि कोई विवाद खड़ा हो।
बिल्कुल, जैसा सर ने कहा कि बिल्कुल सवालिया निशान तो लगना ही है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ आपके स्पिनर्स ने आपको जीत दिलाई है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की कंडीशंस बिल्कुल अलग होगी, तो क्या ये टीम आपको जीत दिला सकती है? वहीं दूसरी तरफ virat kohli खुद भी टीम के साथ नजर नहीं आ रहे हैं। तो हमने आपको इस खास प्रोग्राम में बताई जनता की राय कि virat kohli टीम से अलग नजर आ रहे हैं, तो क्या टीम इंडिया बिखर रही है? इन सभी सवालों के जवाब हमने आपको बताए और आप भी अगर चाहें तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर सकते हैं अपने सवाल। वादा है आपसे कि आप तक वो आपके जवाब ज़रूर पहुंचाए जाएंगे। फिलहाल हमें दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे चैनल next9sports को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।